हेलो स्ट्वेंट ये क्लास DRT फरस्ट येर के लिए है जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फरस्ट पॉजिस्निंग अपना टॉपिक चल रहा है स्कल रेडियोग्राफी हाल रखी है है सकारट रडिया चरह लेटें अपने स्कल के व्यू पढ़ रहे थे इसमें सभी बौण के पढ़ लिया थे और अपने पेरेंजल साइनस के लिए पेरेंजल साइनस में इस लुखार करें चैनि ऊकिल अगा इसम इंटीरिट्र रखूं अछलनाral дорğ आज अपने पडएंगे right and left oblique view right and left oblique view देखो नाम से पता जलopic view है oblique view तो patient की position कैसे रहेगी oblique position में रहेगी right या left जो side affected अपने view में लेगे सबसे पहले इसके indications की बात करें इसका indication है to demonstrate pathology condition कोई भी pathologies condition है उसको demonstrate करने के लिए ये view किया जाता है जिसमें अपने cassette size, cassette size क्या रहता है? 8-10 और 10-12 जो के skull के सभी normal view में रहता है इसमें specially बिताएगा ये ethmoid sinus को देखने के लिए view किया जाता है बाकी view भी इसमें दिखाई देंगे बट इत्मोइड sinus अपना अच्छी तरह clear scene हो जाएगा उसके बाद अपने बात करते हैं position of patient की patient की position क्या रहेगी patient prone on the x-ray table in true PA position patient बिल्कुल PA position में table पर उल्टा लेटेगा patient middle societal plane is perpendicular to the table patient का middle societal plane table के perpendicular रहेगा the rotate the head 39 degree to each side oblique view करने के लिए अपने क्या करेंगे head को 39 degree rotate करेंगे patient अपना क्या है PA view में तब अपने क्या करेंगे या तो left side में जो कि affected side है उस side में या right side में head को 39 degree rotate कर देंगे इस पैसेंट इन इरेक्ट पोजिशन अगर अपना पैसेंट क्या है इरेक्ट पोजिशन में है तो head clamp should be used to steady the head तो अपने क्या करते हैं head को एक गे स्तिर करने के लिए head clamp का यूज करते हैं नेक्स्ट है पोजिशन ओफ कैसेट की पोजिशन क्या रहेगी तो कैसेट अपर बॉर्डर should be one inch above to the vertex of skull जो अपने स्कल का vertex पार्ट होता है उससे कैसेट को एक इंच ऊपर रखेंगे अभी अपनने क्या है जो पैसेंट की पोजिशन पड़ी वो यादग्रोप इसले कौन से व्यू में अपनने की थी जो अपना स्टेनवर्स व्यू था किसके लिए मेस्टोल्ड सेल के लिए स्टेनवर्स व्यू उसमें अपनने सेम यही पैसेंट की पोजिशन रखी थी स्टेनवर्स व्यू और ओबलिक व्यू किसके लिए paraneasal sinus के लिए दोनों के में patient की position same रहती है बट अपने क्या करते हैं centring change कर देते हैं इसमें अपने centring रहेगी central ray over the two inch above and two inch behind the external auditory meters EAM external auditory meters of the side away from the film at right angle to the centring अपने कहां करेंगे two inch उपर और two inch पीछे किसे external auditory meters से away from the film two external auditory meters अपना case set से दूर है उस external auditory meters से two inch उपर और two inch पीछे कितरफ centring करेंगे और tube में कोई भी अंगल नहीं देंगे यह अपने centring हो गई paraneasal sinus के oblique view के लिए आगे अपने इसमें radiological appearance की बात करें तो radiological appearance में अपने दिखाई देता है the posterior ethmoid is in the shadow of orbit जो ethmoid sinus है वो अपने को orbit की shadow के अंदर दिखाई देता है अपना ethmoid sinus कहा होता है जो अपना orbit और नेजल है नेजल सेप्टम इसके जैस्ट पास में है नहीं आगे के पार्ट में है जहां अपने क्या है यह eyelids है आई के अंदर का पार्ट है वहीं अपने क्या होता है इत्मोइड sinus तो इत्मोइड sinus अपने को कहां दिखाई देगा orbits के अंदर in the shadow of orbit the optic foramen and floor of the anterior fossa are also seen optic foramen or floor of the anterior fossa are also seen जो अपने आगे के पार्ट में फोसा होता है वो और optic foramen है याँ जो orbits के orbits का foramen है वो अपने को इसके साथ में seen होता है यह हो गए इसका radiological appearance इसके पर position की बात करें तो patient की position क्या थी patient table पे prone लेटेगा prone लेटने के बाद patient की जो affected side है उस side को अपने क्या करेंगे 39 degree उस side अपने patient के head को rotate करेंगे और patient का middle societal plane क्या होगा टेपल के perpendicular रहेगा और patient को head को immobilize करने के लिए एक्जगस्तिर करने के लिए क्या करेंगे head clamp का use कर सकते हैं या फिर non radio opaque pads का use करेंगे इसके बाद अपने बात आती है centring की तो centring कहां करते हैं अपने जो film से दूर अपना external auditory meters है उससे दो इंच उपर और दो इंच पिछे की side में अपनी centring करेंगे अब बात करते हैं अपने exposure की exposure क्या रहेगा तो इसमें distance रहेगी 90 to 100 cm केवी रहेगा अपना 85 अमेस की बात करें तो अमेस अपना रहेगा 60 और grid का use अपने करेंगे तो ये हो गया अपना paranesal sinus यानि इत्मोइड के लिए especially इत्मोइड के लिए view हो गया right और left oblique view इसके बाद अपने view की बात करते हैं hanging head position hanging मतलब लटकता हुआ यानि उल्टा लटकाना सर को जैसे उल्टा लटकाते हैं उस position में अपने view करेंगे इस view का नाम होता है sub-mento vertex view sub-mento मतलब जो अपना mento part है mento part कौन सा हो गया mandible का menti part उस part से vertex view vertex की तरफ अपनी x-rays जाएगी vertex कौन सा part होता है skull का जो top part हो और menti कौन सा part होता है mandible bone के जो निचे का part हो उसको अपने यानि आगे का part हो उसको menti बोलते हैं तो एक तरह से देखें तो ये view अपना कौन सा हो गया inferior to superior view बट इसमें अपने क्या है इसरी के अपने head को उल्टा लटकाते हैं उस प्रकार से अपने head की position रहेगी तो अपने head को उल्टा लटकाते हैं तो head की position कैसे रहती है head का जो vertex part हो के set से तच में रहता है और जो mandible वाला part वो ऊपर रहता है यह हैंगिंग पोजिशन होगी इस प्रकार से अपने ये व्यू करेंगे इस व्यू को अपने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपने बात करते हैं इंडिकेशन की, इंडिकेशन क्या रहेगा तो to demonstrate foramen magnum जो अपना foramen magnum होता है foramen magnum को अच्छी तरह देखने के लिए अपने व्यू करते हैं for posterior ethmoid sinus and sphenoid sinus अपने ethmoid sinus और sphenoid sinus sphenoid sinus का होता है orbits के पिछे के पार्ट में इन दोनों को देखने के लिए ये व्यू किया जाता है अपने cassette की बात करें तो cassette की position कैसे रहेगा cassette का size क्या रहेगा 810 और 1012 जो कि सबी normal skull के views में रहता है next अपने आती है position of patient patient की position क्या रहेगी तो अपना view कौन सा था देखो hanging head position hanging head मतलब head को उल्टा रखना उल्टा कैसे रखेंगे vertex पाट वो नीचे रहेगा और mandible बाला पाट वो उपर रहेगा उसे प्रकार अपने अभी position set करेंगे तो इसमें देखो patient supine on the x-ray table in true ap position patient क्या है true ap position में table पर supine लेटेगा sand bag और pillow placed under the shoulder to rise the shoulder shoulder को उपर उठाने के लिए rise करने के लिए shoulder के नीचे pillow या sand bag अपने लगा देंगे the neck is hyper extended to bring the vertex of the skull to the contact with the cassette अब अपने क्या करेंगे neck को hyper extend करेंगे extend मतलब क्या होता है body का angle increase करना extend करेंगे hyper extend यान बहुत ज़्यदा extend करेंगे किसलिए ताकि अपनी ब्रिंग यान अपनी position आसके कौन जी position vertex of the skull to the contact with the cassette अपना जो head का vertex part है वो cassette के touch में आजए देखो line क्या करी है अपने head को hyper extend करेंगे ताकि जो अपना vertex part है head का वो cassette के touch में आजए और mandible का हो जाएगा बिल्कुल उपर the head is adjusted so that the EAM external auditory meters are equal distance from the cassette head को इस प्रकार adjust करेंगी कि अपने दोनों external auditory meters cassette से equal distance पे होने चाहिए एन external auditory meters या ear पिना भी बोल सकते हैं तो cassette से दोनों बिल्कुल equal distance पे होंगे तो अपने क्या हो जाएगी true AP position हो जाएगी patient middle societal plane is perpendicular to the table patient का तो middle societal plane है वो टेबल से perpendicular रहेगा यानि अपने ने क्या किया vertex part को cassette के touch में कर दिया और medieval part उपर आ गया तो अपना middle societal plane table के perpendicular रहेगा patient orbital line is parallel to the table patient की orbital line table से parallel हो जाएगी बाकी सबी view में देखो अपने middle societal plane अगर perpendicular होता है तो orbit orbital line भी perpendicular आ रहे थी अगर अपना middle societal plane parallel आ रहा था तो orbit orbital line भी parallel आ रहे थी बट इस view में क्या हो गया middle societal plane perpendicular आ गया और अपनी orbital middle line क्या है parallel हो गई याणि middle societal plane समानतर आ जाएगा और orbital middle line sorry middle societal plane लंबवत हो जाएगा table के या cassette के और orbital middle line अब वो क्या हो जाएगी table या cassette के समानतर हो जाएगी immobilize the head by non-radio opaque pads and sandbag head को immobilize एकट के स्तिर करने के लिए non-radio opaque pads या sandbag का यूज करते हैं इसके बाद आती है अपने position of cassette cassette की position क्या रहेगी तो cassette की position normal views में अपने क्या रहती है cassette upper border should be one inch about to the vertex of skull यानि जो पहले अपना patient के AP position में लेटा है तो अपने cassette की position लगाएगे कहां पे लगाएगे vertex part से एक inch उपर यानि अपने क्या है skull पूरा उसमें include हो जाना चाहिए अब बात करते हैं centring की centring कहां करेंगे तो central ray over there midpoint of a line joining the angles of mandible at right angle to the film centring अपने वहां करेंगे उस line के midpoint में करेंगे जो line किसको join करती है दोनों mandible angles को आपस में मिलाती है उस line के midpoint में centring करेंगे और tube में कोई भी angle नहीं देंगे एक बार centring को दूपार देखो centring कहां करेंगे दोनों mandible angles को मिलाने वाली line के midpoint में अपने centring करते हैं इसके बाद देखो अपने पैसेंट की पोजिशन दिखा रखी है देखो पैसेंट उपर वाले डाइग्राम में देखो एपी पोजिशन में लेटा हुआ है इसके हेड के निचे क्या किया अपनने sandbag या pillow लगा दिया जिससे soldiers क्या है अप हो गए और यह देखो कि अपने पैसेंट की पोजिशन कैसे हो गई तो कैसेट है उसके टर्फ में कौन सा पार्ट आ गया अब इसमें centring की बात करते हैं तो अपने centring कहां कर रहे हैं centring जो अपने दोनों mandible angles है उन दोनों को मिलाने वाली लाइन के midpoint में अपने centring कर रहे हैं यही मैंने आपको centring बताई थी देखो एक diagram और बताया गया है अगर अपने पैसेंट को क्या है shoulders को राइज नहीं करवाते हैं तो इस प्रगार से अपने कैसेट की position लगा सकते हैं जिसमें अपने middle side table के perpendicular आता है और और मिटल लाइन देखो यहां दिखा रखी है डाग करके कैसे दिखाई जा रही है कैसेट के parallel दिखाई जा रही है यह पैसेंट है पैसेंट की erect position में अगर पैसेंट की क्या है erect position में अपने view कर रहे हैं तो वर्टेक्स पार्ट के सिट के टच में आ गया और बिटो मिटल लाइन क्या हो गई टेबल के पेरलल हो गई और अमस प्लेन क्या हो गया टेबल के परपेंडिकुलर हो गया सेंट्रिंग देखो इस डाइग्राम में भी अपने को यहीं दिखाए गई है जो एंगल है मेंडिबल्स के उन दोनों को मिलाने वाली लाइन के मिड़ पॉइंट में सेंट्रिंग की जा रही है अब अपने नेक्स्ट बात करते हैं रेडियोलोजिकल अपिरेंस की रेडियोलोजिकल अपिरेंस क्या बता रहे है बेस ओफ सकल विद इट्स फोरमन, एंटिरियर आर्ट ओफ एटलस, ओड़न्टोइड प्रोसे संद मेंटोइड एर सेल्स और आइदर साइड ओफ मेगनम अर क्लियरली सीन जो अपना base of skull है वो foramin के साथ यानि art of atlas foramin के साथ अपने को scene होता है foramin कहा होती है तो anterior art of atlas है यानि atlas कौन से होती है C1 वो अपने को scene होती है ordoentoid process जो अपने C1 और C2 cervical spine C1 और C2 यानि cervical first और cervical second atlas और axis के बीद में तो ordoentoid process होती है वो और mastoid air cells either side of the magnum जो अपने को foramin magnum दिखाई दे रहे है उसके दोनों साइड में अपने को air cells भी दिखाई दे रही है यानि skull का bells foramin के साथ anterior arts of atlas यानि atlas का anterior arts ordoentoid process और magnum के दोनों साइड में air cells अपने को clearly seen हो रही है posterior ethmoids are seen on either side of the nasal septum जो posterior ethmoids होते हैं वो अपने को nasal septum के दोनों साइड में clearly seen हो रहे है sphenoid are seen below the ethmoid sinus जो अपना sphenoid sinus होता है वो अपने को ethmoid sinus के पीछे की और दिखाई दे रहा है इसके बाद अपने बात करते हैं exposure की exposure क्या रहेगा तो exposure अपना distance 92-100 cm केवी रहेगा अपना 72-80 अमेस रहेगा अपना 80 और grid का बात करें तो grid अपने यूज में लेंगे तो यस इसके बाद देखो अपने को hanging head position की एक x-ray film दिखाई गई है जिसमें देखो nasal septum यह तो अपना nasal septum में इसके दोनों साइड में क्या है इत्मोईड sinus दिखाई दे रहे हैं इत्मोईड sinus के पीछे के पार्ट में sphenoid sinus दिखाई दे रहे हैं frontal sinus भी यहां दिखाई दे रहे हैं देखो और maxillary sinus भी यहां दिखा रखे हैं और यह क्या अपना foramen foramen भी अपने ucleolation हो रहा है और यह देखो यह पिछे अपने को sphenoid sinus भी दिख रहा है यह पार्ट जो दिख रहा है यह क्या है angle of mandible और यह देखो arts of atlas यह वाला पार्ट यह atlas की आर्थ दिखाई दे रही है और यह जो process है atlas और axis के बीच में यह अपने को clear lesson odontoid process यह अपने को clear lesson हो रही है तो यह सारा अपने को क्या है hanging head position में clear lesson हो जाता है यह आपने क्या skull के views complete होते हैं बाकी अपने पढ़ेंगे आगे next class में Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you Thank you